हे गाइस, आप सभी का सरकारी जॉब्स पोर्टल यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है। Adani Solar लिमिटेड में काफ़ी बड़ी संख्या में भर्ती की जा रही है, जिसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। Adani Solar के अंतर्गत में एक कंपनी आती है, मुंद्रा सोलर सिस्टम लिमिटेड। इन्होंने अपना नोटिफिकेशन में बताया हुआ है कि जिन कैंडिडेट लोग का I T I, tenth, twelfth या फिर डिप्लोमा कंप्लीट हो चुका है तो वे लोग यहाँ पर अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं और फ्रेशर्स लोग अप्लाई कर सकते हैं, कहीं का एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। और यहाँ पर आपके क्वालिफिकेशन के वाइज आप लोग को सैलरी दी जाएगी जो कि पंद्रह हज़ार सोलह हज़ार तक के जा सकती है। इसका हम स्ट्रक्चर देखेंगे कि किस क्वालिफिकेशन को कितना यहाँ पर मिलने वाला है। इसके साथ ही कंपनी में आपको कई प्रकार की सुविधा भी मिल जाएंगी, जिसके बारे में हम सैलरी वाले स्ट्रक्चर में बात करेंगे। और क्योंकि कैंपस प्लेसमेंट के माध्यम से आप लोग का सिलेक्शन लिया जा रहा है तो कैंपस की डेट क्या होगी और जो चार कैंपस लगाए जा रहे हैं, चार डेट अलग-अलग होगी। तो अगर आप लोग एक कैंपस में नहीं जा पा रहे हैं तो आप लोग दूसरे कैंपस में ट्राई कर सकते हैं, तीसरे कैंपस में या फिर चौथे में। तो उसका भी हम स्ट्रक्चर देखेंगे, कब कब कौन कौन सी डेट पर कैंपस आने वाला है। और भी कई जो ऐसी इन्फॉर्मेशन है आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चलने वाली है। एक और बात, अगर आप ऐसी जॉब की इन्फॉर्मेशन बातें रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी आप दबा सकते हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अप्लाई और डाउनलोड नोटिफिकेशन से रिलेटेड लिंक मैंने नीचे में डाल दिया है, आप उन्हें भी वीडियो देखने के बाद चेकआउट कर सकते हैं। मुंद्रा सोलर कैंपस प्लेसमेंट 2022 बैच के लिए होने वाला है। फ्रेशर्स हैं अगर आप लोग तो अप्लाई कर सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो कंपनी के बारे में यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, आप चाहें तो इसे रीड कर सकते हैं। ये अडानी सोलर्स के अंदर में आप इसे एक प्रकार से देख सकते हैं कि ये सोलर पीवी मैन्युफैक्चरिंग का वर्क करती है। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो जॉब लोकेशन की हम बात करें तो मुंद्रा सोलर प्राइवेट लिमिटेड यहाँ पर जो इनका एक मुंद्रा में प्लांट स्थापित है या फिर फैक्ट्री कह सकते हैं आप, जो कि कच्छ के अंदर में है, वहाँ पर आप लोग को जॉब लोकेशन दी जाएगी। अब हम क्वालिफिकेशन वाइज आप लोग की सैलरी देख लेते हैं कि कितनी मिलेगी आप लोग को। तो अगर आप लोग डिप्लोमा के बेस पर अप्लाई करने वाले हैं तो आप लोग को पंद्रह हज़ार लगभग के आसपास में सीटीसी बन जाएगा, पर मंथ आप लोग को दिया जाएगा। और ये जो टेक होम सैलरी आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें कई प्रकार के डिडक्शन होते हैं, जैसे कि कैंटीन वगैरह के, बस वगैरह की जो फैसिलिटीज़ है उसमें। अब अगर आप लोग आईटीआई के बेस पर अप्लाई कर रहे हैं तो ग्यारह हज़ार आठ सौ छियानवे रुपये पर मंथ सीटीसी दिया जाएगा। टेक होम सैलरी यहाँ पर मेंशन है। और अगर आप लोग टेंथ ट्वेल्थ के बेस पर अप्लाई कर रहे हैं तो लगभग आईटीआई के बराबर ही सैलरी रहेगी आप लोगों की। अब हम आगे बढ़ते हैं। क्वालिफिकेशन में हम देखें तो हायर सेकेंडरी आपका होना चाहिए, जो कि हमने ऊपर देखा था, आईटीआई या फिर डिप्लोमा कंप्लीट होना चाहिए। अब कौन सी ब्रांच या फिर ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं, तो आप लोग की कोई भी ट्रेड हो या फिर कोई भी ब्रांच हो, यानी कि आईटीआई वालों की हम बात करें तो आईटीआई में कोई भी ट्रेड चल जाएगा। और अगर आप लोग डिप्लोमा के बेस पर अप्लाई कर रहे हैं तो all mechanical and electrical branches वाले अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपेक्ट कंप्यूटर एंड ड्राफ्ट्समैन भी। अब हम आगे बढ़ते हैं। एज लिमिट की हम बात करें तो मैक्सिमम 28 साल तक के आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। कई की कैंपस में केवल 25 या 26 ही रखा जाता है, तो काफ़ी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप लोग 28 तक के एलिजिबल हैं। जॉब टाइप देखा जाए तो फिक्स्ड टर्म रहेगा, एक ईयर का कॉन्ट्रैक्ट के अंडर में आप लोग को रखा जाएगा और इसके बाद में after one year contract will be renewed based on performance. तो अगर आप लोग का कंपनी में अच्छा परफॉर्मेंस एनालाइज किया जाएगा या फिर अच्छा परफॉर्म करते हैं आप वहाँ पर, तो आप लोग को और रिन्यू कर दिया जाएगा। ये बाद में आप लोग को ज्वाइनिंग लेटर वगैरह में मेंशन हो जाएगा। और अब हम देख लेते हैं कैंपस की डेट और इसका जो वेन्यू का एड्रेस क्या-क्या होने वाला है। तो गवर्नमेंट ITI सिलीगुड़ी में चौदह तारीख को कैंपस आ रहा है। तो यहाँ पर अगर आप लोग नहीं जा पा रहे हैं तो गवर्नमेंट ITI मालदा में भी जा रहा है कैंपस पंद्रह नवंबर 2022 को, फिर सत्रह नवंबर को लग रहा है, अठारह नवंबर को लग रहा है। तो आप इस प्रकार देख सकते हैं चौदह से लगातार कैंपस लग रहे हैं, बस सोलह तारीख को छोड़ करके चौदह, पंद्रह, सत्रह और अठारह तारीख को। तो आप लोग इसका एक अच्छे से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये, ये अगर आप लोग को कुछ डाउट हो रहा है तो आप लोग अच्छे से इसे जूम करके भी देख सकते हैं, अगर क्लियर विजिबल नहीं हो पा रहा है तो। ये मैंने कैंपस की डेट और वेन्यू का एड्रेस भी बता दिया, हमने क्वालिफिकेशन की भी बात कर ली है। फिर भी कुछ इन्फॉर्मेशन छूट रही है तो मुझे आप कमेंट करके अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। फेसबुक पेज का लिंक भी आप लोग को नीचे में मिल जाएगा। अब मिलता है आपसे नेक्स्ट जॉब की इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।